नमस्कार दोस्तों एस्बी न्यूज इंडिया के डिजिटल पैनल आपके अपने फेस्बूक पेज यूट्यूब चैनल अम्रीज बालियान पर आप सब कहर्दिक स्वागत है बिनंदन है नगीना से लोकसभा चुनाव जीतने के बाद चंद्जेकर राजाद जी के कंदों प सफर सुरू हो गया है तो आने वाले दिनों में चंद्जेकर आजाद जी की राजनीतिक योजनाए क्या है और किसानों की पिछडों की दलितों की आवाज उठाने के लिए वो किसरनीति पर काम करने वाले हैं उसी मुद्दे पर उनसे चर्चा करेंगे सब से पहले तो उमीद आपने जगा दी हर वो आदमी जो संगर्ष के दम पर कुछ आसिल करना चाहता है आज एक एक एग्जामपिल आपने सेट कर दिये अम्रीज भाई मेरे चुनाओ से एक बड़ा काम यह हुआ कि जो लोग इस बास से डरते हैं उक हम किसी फ़लानी पार्टी का टिकट निलाएंगे किसी फ़लानी पार्टी में दरी नहीं भेचायएंगे चाठू कारिता ने करेंगे कि इसी की गुलामी नहीं उसको जिता के भीज़ेगी तो मेरे जैसे हजारों एक्टिविस्ट जो देश भर में काम कर रहें उनके अंदर बहुत बड़ा मनंबल पैदा हुआ और आप इसका ऐसास देखना आने वाले समय में इससे जो बनेगा वो यह है कि और तेजी से लोग काम करेंगे और जनता के अवाज मुखर होंगी और सरकारों को जवाब देने पड़ेंगी तो आपने जीत का तो बरुसा जताया था लेकिन इतनी परचंड जीत होगी बावन परतिसत के आज पास वोट आप ले जाएंगे आधे से जाद है वोट भी बिना किसी गटभंदन में रहते हुए तो इतन लोग गुमरा होगे और उन्हें एक पार्टी को वोट दे के कुछ वोट खराब कर दिया अधरवाजी आप समझेए वो भी समधार लोग थे लेकिन उनके मन में इस तरह की जो है भाव पैदा किये गए कि चंसेकर नहीं जीत रहे हैं तो साध उन्होंने अपना वोट जो है बिजनोर में उफचुनाओ होगा बिजनोर में मीरापुर में उफचुनाओ होगा और नगीना में उफचुनाओ नहीं होगा बताओ मेरी दोनों बाते सही साबित हुई या नहीं होगा तो मुझे अपना भी ऐसास था और आसपास की सिटों का भी ऐसास था किस पर क्या प् बदलाव की और जो नगीना से एक विरोध सरकार के परती पैदा वा था उसका आसपास पहले चरण में आप देखो कि पहले फेस में दूर से फेस में तो आपको पता लग जाएगा साहरनपुर हो कैराना हो मुझफर नगर हो और नगीना हो या फिर मुरादाबाद हो या फिर संबल हो जिदनी भी सिटे थी मैक्सिमम सारी सिटों पे ना के बराबर भाजपा लाइन्स और विपक्स जो है जीता ये उसी सिट का प्रभाव था क्योंकि जहां तक भी हम कोशिस कर रहे थे कि सत्ता का जो दमन है उसको सबक मिलना चाहिए हमने उस पर अपना काम किया और पावजूद इसके आप कह रहे हैं वे प्रश्ची मुत्तर परदेश मंदागी जना से जो हवा चली उसने सभी जगह सर डाला कहरा ना मुझे फंदगर शारनपूर और आपके अपनी सीट भी इसके लावा दूसरी सीट आप गिना रहे हैं लेकिन क्रेडिट देन के लिए तो कोई तियार नीए आप क्या पर अरता है काम होना चाहिए देखो लिए कि के की की चिंता वह तो करेगा जिसे को करीडिट से कुछ चाहिए है ना मुझे कोई लोब है ना लाला चाहिए और ना ही मुझे बहुत माला गिरवानी मैं रहा लुदो भी माला निपानता हूं जोहमने किया वह उनको पता जीते और जो फारे उनको पता और जcamera को पता और मादल के लोग्त्तीप को पता के अगली है और जी यहिए है कि घर कोही तार्णा सहय करेगा हमने पूरे परदेश में और देश बर के हमने संकटने मिटिंग करके उनको तयार किया कि वो काम करें मेरे कंदों पर नगीना की जिम्मेदारी बढ़ गी है महां समस्य हैं बिजली की, पानी की, सड़क की, विकास कारिये की, धोग दंदो की, अच्छे होस्पिटल की और तमाम तरिक समस्य हैं, उन पे हम लोग लगातार काम कर रहे हैं और क्योंकि अभी सपत नहीं हुई है, फिर भी मैंने अपनी बहुत सर तियारी कर लिए कि जैसे सपत होगी तत्काल जो है हम हर विभाग को अपने जो समस्य हैं उनके लिए लिखेंगे और आप भरोसा कीजिए, कि जितना काम आसपास की पचास सो लोग सभा हैं उतना काम अकेला चंसे कराज़ाद अपनी लोग सभा में कराने के लिए संगर्स करेगा रही दूसरी बात, अभी हमने अपनी लोग सभा को एक हम लोग उसको जो है, एक मोडल बनाएंगे वहाँ हम लोग अभी एक नंबर जो है, वो सर्वाइब करेंगे जनता, किसी कोई समस्या हो, कई थाने की, कचैरी की, किसी दप्तर की, कई और कोई समस्या हो, कोई अधिकारी करमचारी प्रेशान कर रहा है, कोई कागज ना बन रहा हो, उन सब के लिए जनता कोई जाने कि नहीं हमारे कारे करता हूँ फोन रिसीव करेंगे और खुर्ष से जाके जो है जनता की मदद करने हैं काम करें जनता को जो पहले से राज जीती में होता आया कि लोग वोट लेकर ढूंड़ने ही मिलते वो समस्या जनता की दूर होगी अभी में चार दिन अपने लोग सबारम रहके आ और फिर जो है बहुत जल जो है तीस तरीकी फिर लोग सबारम जाऊंगा फिर सेशन के बाद जाऊंगा लगातार वहां भी जाऊंगा यद्योंकि आभी आवाज ने मिला एक समस्या हो रही है हैं दूसरा कमरा नहीं और फिर बाहर भी तो हर जंगा एक MP के रुका वाय तो उसके कमरे के बाहर भी नहीं खड़े हो सकते हैं तो इसलिए जो है समस्य आ रहे लेकिन अगले आने वाले एक डेड़ महिने में सार समस्य लगबग दूर हो जाएंगी आवास मिल जाएगा तो वावास 27 गंटे साथ दिन नगिना की जंता के लिए विसेष और देश वर की जंता के खुला रहा रही जो भी आए अपना रुके अपनी समस्य के लिए जो भी हमसे हो सकता उसक्रिए करेंगी और फिर शेत्रों में पूरे प्रदेश में बूत कमेटिया सेक्टर कमेटिया विदानसभा कमेटिया भनरी है मेरा विश्वास है कि उप्चुनाओं जो आ रहा है जहाँ जिला कमेटिया अपनी तीजारी फूरी करच़ोगए और अब तो प्रिक्षाव के पेपर ऐसे लीक हो रहे हैं, हमारे देश के प्रदान मंतरी, उन्होंने बहुत बड़े-बड़े युद रुखवा दिया, युकरेन वाला युद रुखवा दिया, ऐसे चर्चा हैं, लेकिन वो पेपर नी लीक होने से रुखवा पा रहे हैं, नीट का देखे पेपर जो है, उसमें चोरी होगी, नेट वाले में जो है, देखे साब चोरी होगी है, और पुलिस बड़ती में होगी है, तो हम कोशिस ये करेंगे, कि सबसे पहले नوجवानों के रोजगार की वेवस्ता हो, फिर उसके बाद, एजुके सिस्टम में जो है, जो रिफोर्म हम चाहते हैं, उसके लिए हम लोग चर्चा करेंगे, समान एजुकेशन पॉलिसी, हैल्स एक्टर में जो क्योंकि आज मुझे मेरी लोग सबाचे से फोन आया, कि हमारे याँ सब को मुसबने मना कर दिया, तो हम एमस जाना चाहते हैं, तो मगर आज एमस में उस्तर की वेवस्ता नहीं करा पाया, तो मैं सोचता हूँ, और मेरा परियास भी हमारी लोग सबाचे से लोग को इलाज मिले, और फिर किसानों की महंगाई की, उसके साथ जो है, कानून वेवस्ता में जो खामिया हैं, बरस्ता चार्च जो रहा हूं, उन सब पे, समाजी ग समस्था के लिए, तर्टबंद बनवाने के लिए, तमाम चीजों के लिए, उसके साथ साथ, बिजली की समस्था बिजली को टोती हुई, उस पे भी हम लोग काम कर रहे हैं, हमारे हम मांग भी करेंगे कि बिजली के रेट कम किया जाएं, बहुत महंगी बिजली हमारे लोग को जो है लाब मिले और उनकी समस्चाओं को हम लोग जो है चर्चा पर जाएं और एक जो मैंने मांग उठाइए यह वैंने चुनाओं के बाद उठाइए देखते वे हालातों को चुनाओं से पहले नहीं कि लोग मुझे सपोर्ट करें कि पुलिस के साथ जो है जो जुल्म हो क्लास वन अबस्रों की तो यूनियन है विचार है कि इनकी इंस्पेक्टर हो चाहे जो है वो ऐसाई हो सीने रसाइए और इनकी सुनने के लिए भी हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि इस विशे को हम लोग पार्लेमेंट में और जो कास्ट्रोश्टी बढ़ रही है जाते धर्म के नाम पर हिंसारी उस पर भी रोक लगे इसके लिए भी हम मजबूत अवाज उठाएंगे अलिगर्मा आपने काख भी आप भले सांसत बनगे लेकिन सड़क पर भी संगर जारी रहेगा जारी अभी हमें करके आपने देखा और आगे भी जारी रहेगा और थोड़ा समय प कारवा को बहुत दूर तक ले जाना मांपुर्सों कारवा बहुत अधूरा है साब हम पस्चिम के लोगों को मजाक उड़ाते हैं पस्चिम के लोगी कि वहां कुछ है नी महां को क्या कुछ मिलना चीए क्या है मारे आप बताओ कौन सा एक एक इंड़स्ट्री ले रहे हैं लाखों बच्चों को रोजगार मिल रहा हूं तो क्या यहां के बच्चे पे रोजगार नहीं है क्या समस्या नहीं सारनपूर में कैराना में मुझफर नगर में विजनोर में मेरट में क्या समस्या नहीं है यहां स्कूल कोलीज उनिविस्ट्री जुरूर नहीं क्या यहां स अगले पांदस दिन में 100% बूत कमेटी होगी और जो दिन चुनाओगा आप देखना लगबग 40,000 से ज़्यादा वोट सो जीतेंगे अब मैरे आपको मेरे अलान आप जो कभी जुटे होती ही नहीं आप जानते हैं मैं फिर आप से कह रहा हूँ ऐसा हो सकता आजार समाजपर्टी को हराने के लिए सब लोग एक जुट हो जाएं लेकिन आजार समाजपर्टी मेरा पूर्विदान रबचनाओ उपचनाओ जीतेगी ऐसा मेरा दर्विश्वास है अपने कारे करताओं की मेहनत पर अपने भाईयों की संगर्श पर यह पार्टी का काम है मेरा काम है पार्टी जहां ओडर करेगी चार दिन छे दिन दर दिन गली महुला एक अगर गाओं की ड्यूटी लगागी तो उसमें भी एक एक वोट तयार करूँगा कि आजार समाज पर्टी पक्स में है सोगिर जिसके जीतने को में जाद होगे उससी को लड़ाएंगे चर्चा चल रही है बड़े ओध्योग पती की पहले पूर विदायक भी रहा है कि मेरा पूर से चुनाओ मैदान मोत रहें आपके चुनाओच अब ये पार्टी का मामला है मेरा मामला होता है आपको मैं दिल में कुछ रखता ही नि cancelled काम करना है से अब जैन चोधरी की सिटिंग सीट है चुनाम अबामना सामने देखो दो सगे भाई भी एकजाम की तियारी करते हैं एक को नोकरी मिलती एक को नहीं मिलती लेकिन उनमें जगडा नहीं होता है तो वो अपना काम करेंगे अब वो दूसरे विचार धारा की दलो के सार मिलकर आगे बट रहे हैं और हम अपना काम करेंगे लेकिन क्योंकि हम इस छेत्र के हैं तो भाईचार अपने जगा है और चुनावी लड़ाए अपने जगा है तो जो साथ खुतली में साथ थे यह हम आजार समाज पार्टी को दिलाने क्यूसिस करेंगी बड़ा बयान चंदर शे साथ ही कही है बात कही है कि 24 तारिक से जो संसत सत्रूर होगा उसमें जनित से जुड़े मुद्धो को चंद सेकर आजाद अपनी आवाज देंगे